Hello friend, welcome back to my channel Hulas.Radhika। कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे। तो आज हम आप लोगों के साथ अपना Kitchen tour vlog share करने वाले हैं। मेरा Kitchen बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल तरीके से हम ऑर्गेनाइज किए हैं। तो बहुत टाइम से हम सोच रहे थे कि Kitchen tour vlog लाने का, लेकिन पता नहीं कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा था जिससे कि ब्लॉग बनाने का मौका ही नहीं मिला। तो आज हम फाइनली सोचे कि चलो आज हम शूट कर ही लेते हैं। तो सोचे हम आज आप लोगों के साथ अपना Kitchen tour vlog share करें। एंड आप लोग सोच रहे हो कि हम इतना रेडी क्यों हैं, तो क्योंकि हमको ये वीडियो बनाने के बाद हमको तुरंत जाना है बाहर कुछ काम से, तो इसलिए हम रेडी हो गए हैं। क्योंकि हस्बैंड बोले हैं तुम रेडी होकर रहना, हम आएंगे। तो अभी हस्बैंड का आने में 1-1.5 घंटा टाइम है, तब तक हम ये ब्लॉग शूट कर लेते हैं, इसीलिए हम रेडी है। एंड आप लोग सोच रहे हो कि घर में इतना मेकअप कौन करता है, तो इसी वजह से हम बता दिए। तो चलिए आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को मेरा ब्लॉग अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एंड चैनल पर नए हो तो बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं आगे एंड पूरा Kitchen टूर हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं, तो चलिए बने रहिएगा ब्लॉग में। तो चलिए हम पहले एक बार अपना पूरा Kitchen आप लोगों को दिखा देते हैं एंड उसके बाद हम सब कुछ सारे कैबिनेट खोलकर आप लोगों को दिखाएंगे एक एक करके। तो मेरा Kitchen लिविंग रूम से अटैच है। आप लोग को हम जब होम टूर ब्लॉग आएगा तो आप लोगों को पता चल जाएगा। तो अभी हम लिविंग रूम में हैं, यहाँ से हम अपना Kitchen आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो मेरा Kitchen कुछ ऐसा दिखता है। तो चलिए हम पहले आप लोगों को पूरा Kitchen दिखा देते हैं।
तो मेरा Kitchen का पूरा आप लोग देख सकते हो and orange colour and white colour से मेरा Kitchen का है पूरा लुक। तो आप लोग देख सकते हो मेरा कॉम्बिनेशन वाइट एंड ऑरेंज का है। एंड Kitchen काउंटर टॉप मेरा ग्रीन कलर का है। तो इस साइड तो ग्रेनाइट लगा हुआ है, दूसरे साइड Kitchen फार्माइका ही लगवाए हुए हैं, क्योंकि ये कैबिनेट बहुत बाद में बना है, कुछ टाइम पहले ही बना है, 3-4 मंथ पहले बना हुआ है, तो इसी वजह से। आप लोग ऊपर का देख सकते हो पूरा। तो पूरा Kitchen का आप लोग व्यू देख सकते हो। तो कुछ ऐसा दिखता है मेरा Kitchen. एंड आप लोगों को अगर बजट जानना हो कितना पड़ा है तो वो भी हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो आइए मेरे साथ मेरे Kitchen में। तो यहाँ पे हम Kitchen में आ गए हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हम यहाँ पे एक Kitchen मैट डाले हुए हैं। ये हम फ्लिपकार्ट से लिए हुए थे, welcome to my kitchen का, एंड ये हम फ्लिपकार्ट से मंगवाए हुए थे। तो ये बहुत अच्छा है मैट एंड हमको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये मैट हम डाले हुए हैं फ्लोर पे।
एंड यहाँ पे मेरा सिंक एरिया है। तो मेरा जो स्टील वाला नल था ना वो ख़राब हो गया, तो इसीलिए अब ये प्लास्टिक वाला लगा हुआ है। एंड बहुत टाइम से सोच रहे हैं चेंज करने का, लेकिन मौका ही नहीं मिल रहा है। तो जब होना होगा तो वो खुद ही हो जाएगा, ऐसे ही होता है घर की चीज़ों में। एंड यहाँ सिंक के जस्ट साइड में मेरा गैस स्टोव है, आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे मेरा 3 बर्नर गैस स्टोव है। एंड गैस स्टोव के जस्ट कॉर्नर में हम ये ग्लास रैक लगाए हुए हैं, जिससे कि हम वेल, फॉर्चून वेल एंड घी का डब्बा यहाँ पे रखते हैं, क्योंकि ये कुकिंग करने टाइम सबसे ज़्यादा काम आता है। तो जो हमको कुकिंग करने टाइम चाहिए होता है वो सब चीज़ हम पास में रखते हैं Kitchen काउंटर टॉप के। एंड ये मेरा Kitchen काउंटर टॉप। तो हम Kitchen काउंटर टॉप पे ज़्यादा कुछ भर के नहीं रखते, हमको ज़्यादा पसंद नहीं है Kitchen काउंटर टॉप को भर के रखना। तो चलिए हम दिखाते हैं। तो कुछ ऐसा दिखता है मेरा Kitchen काउंटर टॉप। एंड यहाँ पे हम एक मॉम Kitchen का ये लगाए हुए हैं विंडो पे। तो 1 लीटर का पाउच आता है फॉर्चून वेल या मस्टर्ड वेल का, तो आधा लीटर मेरा वो ग्लास वाला में रहता है एंड आधा आधा लीटर इसमें हम रखते हैं स्टोर करके। तो यहाँ पे हम नीचे में एक ट्रे में करके रखे हुए हैं। एंड इसके ऊपर जस्ट यहाँ शुगर एंड टी, चाय पत्ती एंड चीनी, तो ये ग्लास का है। एंड बहुत अच्छा लगता है हमको ये देखने में, आप लोग देख सकते हो जैसे कि। तो कुछ इस तरह से हम यहाँ पे टी कॉर्नर बनाए हुए हैं। एंड इसके जस्ट ऊपर में इसमें है कॉफ़ी एंड इसमें टी मसाला एंड ये एक ग्लास का हम रखे हुए हैं। तो ये मेरा टी कॉर्नर है, आप लोग देख सकते हो, हमको बहुत अच्छा लगता है ये, कुछ ऐसा दिखता है ये। एंड हम अपने Kitchen को बहुत ज़्यादा सिंपल रखे हुए हैं। एंड यहाँ पे अभी दूध है, इसमें दिया का खिचड़ी रखा हुआ है। तो एक बार हम Kitchen काउंटर टॉप आप लोगों को पूरा दिखा देते हैं। तो मेरा Kitchen काउंटर टॉप ज़्यादातर खाली ही रहता है, क्योंकि हमको ज़्यादा भर के रखना पसंद नहीं है, आप लोग देख सकते हो। तो चलिए अब इस साइड का, तो चलिए अभी हम आप लोगों को दूसरे साइड दिखा, आप लोग ये देख सकते हो पूरा कैबिनेट मेरा। एंड इस साइड हम बर्तन बास्केट रखे हुए हैं। एंड आप लोग सोच रहे हो कि सिंक के पास हम क्यों नहीं रखे, क्योंकि सिंक के जस्ट साइड में मेरा गैस स्टोव है, इतना ज़्यादा स्पेस नहीं है, इसी वजह से हमको यहाँ पे रखना पड़ता है। एंड चलिए हम आप लोगों को दिखाते क्या क्या है। यहाँ पे हम ये बर्तन बास्केट रखे हुए हैं, जो रेगुलर यूज़ के बर्तन होते हैं वो है इसमें। एंड यहाँ पे खाली रहता है। एंड उसके बाद मेरा कैतल, मिक्सर एंड ये राइस कुकर एंड इंडक्शन। तो जो इलेक्ट्रिक के चीज़ें होते हैं ना, इस साइड के Kitchen काउंटर टॉप पे हम रखे हुए हैं। तो कुछ ऐसा दिखता है। तो कुछ ऐसा दिखता है मेरा पूरा Kitchen काउंटर टॉप, आप लोग देख सकते हो जैसे कि। एंड ज़्यादा भरा भरा रखना हमको पसंद नहीं है, इसीलिए हम ज़्यादातर आपको मेरा Kitchen खाली खाली लग रहा होगा Kitchen काउंटर टॉप।
तो चलिए अभी हम सारे कैबिनेट आप लोगों को दिखा देते हैं। तो ये सिंक के नीचे जो कैबिनेट है ना, इसमें बर्तन रहते हैं, क्योंकि मेरी हाउस हेल्पर एक टाइम ही आती है सुबह में, तो इसीलिए पूरा दिन का जो बर्तन रहता है ये रहता है। जब हाउस हेल्पर आती है तो वॉश करती है इसमें से निकाल कर। तो इसमें बर्तन ही है, अभी भी बर्तन ही पड़ा हुआ है, तो ये हम खोल कर आप लोगों को नहीं दिखाएंगे। एंड इसके ऊपर वाला कैबिनेट हम आप लोगों को दिखाते हैं। सिंक के ऊपर वाला हम कैबिनेट आप लोगों को दिखाते हैं, जस्ट सिंक के ऊपर है। तो इसमें ना सर्फ, साबुन, फेस वॉश, शैम्पू जो भी एक्स्ट्रा होता है, टूथपेस्ट, टूथब्रश, यही सब हम रखते हैं। इस साइड हम ये दो रैक बनवाए हुए हैं, आप लोग देख सकते हो अपने ज़रूरत के हिसाब से। तो यही सब हम रखते हैं इस साइड। एंड ये ओपन करने में मेरा केंट है फिल्टर, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड ये नीचे से हम बंद नहीं करवाए ताकि ये जब मेरा कैबिनेट बंद भी हो ना तो हम यहाँ से नीचे से पानी लेते हैं, ताकि हमको ये खोलने का ज़रूरत नहीं होता। तो आप लोगों को हम दिखाते हैं, तो यहाँ से पानी लेते हैं ताकि ये हमको खोलना ना पड़े बार बार। तो मेरा कुछ सिंक के ऊपर वाला एरिया कुछ ऐसा है, आप लोग देख सकते हो। एंड इसमें तो कुछ है ही नहीं, कोई रैक नहीं है, तो बस ये चिमनी के ऊपर ये बंद है। तो आप लोगों को दिखा देते हैं ये भी, ताकि आप लोगों को भी थोड़ा आइडिया मिले जब आप लोग भी कभी Kitchen बनाओ तो, अगर आप लोगों को मेरा Kitchen अच्छा लगे तो इस टाइप का। तो इसमें कुछ नहीं है, बस ये कवर है। तो चलिए अभी हम यहाँ से दिखाते हैं चिमनी वाले जस्ट साइड में ये जो कैबिनेट है, तो इसमें हम ग्लास का आप लोग देख सकते हो। तो इसमें हम जितने भी ग्लास कप जो भी है मेरा वो सब हम रखे हैं। यानी यहाँ लाइट का थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, तो यहाँ पे जितने भी मेरे ग्लास कप है वो सब हम रखे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, कुछ ऐसा दिखता है। एंड ये वाला जो कैबिनेट है इसमें हम ये मसाला बॉक्स रखे हैं, मतलब ये मसाला जार वाला जो ये रखे हैं, जिसमें कि रोज़ कुक करने टाइम पे जो हमको चाहिए होता है वो सब मसाला इसमें हम रखते हैं, ताकि हमको कहीं और जाना ना पड़े, मेरे पास से सब कुछ मिल जाए। एंड इसके ऊपर हम अपना एक कप सेट रखे हुए हैं, तो आप लोग देख सकते हो। एंड इसके ऊपर कप सेट है मेरा। तो ये सेकेंड वाले में हम यही रखते हैं। एंड ये थर्ड कैबिनेट, एंड ये ऊपर लाइट लगा हुआ है, अंदर में आप लोग लाइट के वजह से इस तरह आ रहा है, रुकिए हम लाइट ऑफ कर देते हैं। चलिए अभी आप लोगों को दिखाते हैं, तो आप लोग देख सकते हो ये थर्ड वाला में हम आप लोगों को दिखाते हैं क्या क्या हम रखते हैं। तो यहाँ पे जो मेरा ग्लास का बाउल होता है ना, छोटे बड़े जो भी बाउल है वो सब रखे हुए हैं, कप रखे हुए हैं। एंड यहाँ पे जूस पीने के लिए दिया का वो सब रखा हुआ है, सारे ग्लास कप रखे हुए हैं। एंड बाउल जितना भी है मेरे पास ग्लास का वो सब है, तो आप लोग देख सकते हो। तो कुछ ऐसा दिखता है ये मेरा।
एंड इस वाले में हम रखे अपना डिनर सेट। मेरा जितना डिनर सेट है, ज़्यादा तो है नहीं मेरे पास, लेकिन जो भी है इस टाइप का मेरे पास ये दिवाली में डेकोरेट करने के लिए ये सब है, तो यही सब हम रखे इसमें। तो यहाँ पे मेरा सारा डिनर सेट एंड बाउल जो भी है वो सब रखे हुए हैं। तो ये साइड वाला में मेरा बर्तन ही है, मतलब ग्लास, कप एंड जो बाउल एंड बर्तन डिनर सेट जो भी है वो है इस साइड वाले में। एंड आप लोग एक बार फिर से देख लीजिए। तो अभी हम इस साइड का आप लोगों को दिखा, इसमें मेरा ग्रॉसरी रहता है सारा सब कुछ। तो चलिए हम आप लोगों को दिखाते हैं। तो इसमें मेरे सारे नमकीन के आइटम रहते हैं, जो नमकीन, भुजिया, बिस्किट जो भी रहता है वो सब है इसमें, आप लोग देख सकते हो। इसमें सारे यही सब है, बिस्किट एंड मूंगफली, चिप्स, तो ये सब रखते हैं हम। एंड इसमें 3 सेल्फ दिया गया है, तो ऊपर वाला खाली है। मेरा Kitchen अभी बहुत ज़्यादा खाली है, तो हम एक्स्ट्रा बना लिए क्योंकि Kitchen में जितना सामान का बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है, सामान बढ़ते जाता है। एंड इसके ऊपर ये हनी एंड ये पतंजलि का अजवाइन है। एंड इसके ऊपर वाला सेल्फ खाली आप लोग देख सकते हो। एंड ये सेकंड वाला में हम दिखाते हैं आप लोगों को हम क्या रखते हैं। तो इसमें मोस्टली मेरा ड्राई फ्रूट रहता है। ये ग्लास का जार है, छोटे छोटे 6 पीस का हम सेट लिए हुए थे, ये नेपाल ऑनलाइन से हम मंगाए हुए थे। तो इसमें काजू, बादाम, पिस्ता, बादाम का पाउडर दिया के लिए छुहारे, यही सब है। एंड इसके ऊपर गरम मसाला एंड बेकिंग सोडा, सोडा, काली नमक, चाट मसाला, ये सब है। एंड इसके ऊपर वाला सेल्फ इसका भी खाली है, तो इसका कुछ इस तरह से है, आप लोगों को हम दिखा देते हैं, तो आप लोग देख सकते हो। एंड ये बीच वाला हम आप लोगों को दिखाते हैं अभी। तो इसमें साबूदाना, सेवैया, मखान एंड ये मिल्क पाउडर है। एंड इसके ऊपर एक्स्ट्रा जो भी चीज़ें रहता है, पास्ता, ये सब है। एंड इसके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो कभी कताल दी ज़रूरत पड़ता है, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे। एंड इसके साइड वाले कैबिनेट में तो ये नीचे वाले सेल्फ में हम सारे दाल एंड चना, काबली चना, मटर, छोले जो भी होता है, राजमा, ये सब रखे हैं। एंड इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा चना, पास्ता, जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें वो रखते हैं। तो आप लोग ये सेल्फ में देख सकते हो हम क्या क्या रखे हुए हैं एंड किस तरह से रखे हुए हैं, तो आप लोग अच्छे से देख लीजिए। तो इसी तरह से हम ऑर्गेनाइज करके रखते हैं। एंड ये काउंटर टॉप के ऊपर वाला ये लास्ट कैबिनेट बचा हुआ है, तो हम आप लोगों को ये दिखाते हैं इसमें हम क्या क्या रखते हैं।
तो इसमें है पावर बीटा, बेसन, मैदा, सूजी, सत्तू, जो भी होता है, मतलब सत्तू बेसन यही सब हम रखे हुए हैं, सूजी। एंड आप लोग देख सकते हो इसमें 6 पीस का ये डब्बा है एंड ये सेट ही है, तो इसमें हम ये रखे। एंड पावर बीटा दिया को दूध में डालने टाइम ज़रूरत पड़ता है, तो इसीलिए हम यहाँ रखे क्योंकि हम इंडक्शन पे ही ज़्यादातर दूध बॉयल करते हैं।
एंड इसके ऊपर वाले कैबिनेट में एक में बासमती राइस एंड एक में खीर बनाने वाली चावल है। तो कुछ इस तरह का दिखता है, आप लोग देख सकते हो।
एंड सबसे लास्ट वाले में आप लोगों को हम दिखाते हैं, तो इसमें रहता है मेरा सारा पाउडर मसाला, जो कुछ खड़े मसाले, पाउडर मसाला, नमक, हल्दी, जितना जो है मसाला का जितना आइटम रहता है वो सब हम इसमें रखते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा सारा मसाला है। एंड ये जीरा एंड धनिया का हमको पाउडर बनाना हम खुद से बनाते हैं, तो हम अभी बनाएंगे 1-2 दिन में, तो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। एंड इसके ऊपर मैं मिक्सर जार रखे हैं, मतलब मिक्सर का जार रखे हुए हैं, मिक्सर का जार एंड कुछ खाली डब्बे जो एक्स्ट्रा डब्बे रहते हैं वो सब हम रखे हुए हैं, जब कभी भी ज़रूरत पड़ता है तो हम यूज करते हैं। तो मेरा लास्ट वाला कैबिनेट कुछ ऐसा दिखता है, आप लोग देख सकते हैं। एंड क्या क्या हम रखे हैं, आप लोग कैसे ऑर्गेनाइज करके रखे हैं, आप लोग देख सकते हो। तो ऊपर का कैबिनेट का हम आप लोगों को टूर करा चुके हैं, दिखा दिए कि इसमें क्या रखे हैं। तो चलिए अब नीचे की बारी आती है, तो चलिए हम नीचे का आप लोगों को दिखाते हैं। एंड एक बार आप लोग फिर से मेरा पूरा Kitchen देख सकते हो। सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो ये वाला खाली है, इसमें भी हम कुछ भी नहीं रखे हुए हैं, आप लोग देख सकते हो। तो ये खाली है, इसमें हम रखते हैं जो मेरे जितने सारे ट्रे हैं, हम सारे ट्रे इसी में रखते हैं, आप लोग देख सकते हो। एंड चॉपर, एंड इसमें मेरे सारे ट्रे कलेक्शन है। तो मेरे पास ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन जो है तो इसमें मेरा सारे ट्रे रहता है। एंड इसके सेकंड वाले ड्रॉर में ये ज़्यादातर खाली रहता है, इसमें एक टॉवेल रखते हैं हम। एंड ये मेरा चॉपर एंड ये एक्स्ट्रा बल्ब रखा हुआ है। एंड बस ये खाली रहता है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं रहता है। एंड ये थर्ड वाले में आप लोगों को दिखाते हैं, ये भी ज़्यादातर खाली रहता है, इसमें ये कुकर के कवर एंड ये सब एक्स्ट्रा कुछ जो रहता है यही सब रखते हैं, छन्नी एंड यही सब रहता है, तो ये भी खाली रहता है। एंड हम ये सब में न्यूज़पेपर ही डाल के अभी रखे हुए हैं, हम बाद में फिर कभी ऑर्गेनाइज करेंगे तो हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। एंड ये वाला सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है, तो इसमें हम क्या क्या रखते हैं आप लोग देख सकते हो। इसमें जो भी होता है नाइफ, सीजर, जितना ज़रूरत का चीज़ होता है Kitchen में काम करने टाइम जो भी हम लोग को चाहिए होता है खाना बनाने टाइम, वो सब है। एंड यहाँ पे मेरा सारा स्पून है, यहाँ पे मेरा सारा स्पून है जितना भी जो है, तो इसी तरह से हम रखे हैं, आप लोग देख सकते हो। एंड इस साइड बेलन एंड ये मैसर, छन्ने एंड एक्स्ट्रा जो भी चम्मच, यही सब है। एंड मेरा Kitchen मतलब मॉड्यूलर नहीं है, आप लोग देख सकते हो, बस कैबिनेट है, तो इसीलिए इसी तरह से हम ऑर्गेनाइज करके रखते हैं।
एंड इसके नीचे वाला हम आप लोगों को दिखाते हैं। तो इसमें जो एक्स्ट्रा ग्रॉसरी होता है ना, मंथली ग्रॉसरी जितना भी एक्स्ट्रा जो भी आता है तो वो सब हम स्टोर करके रखते हैं, आप लोग देख सकते हो। इसमें दाल, चीनी ये सब है। एंड इसके नीचे मस्टर्ड ऑयल, फॉर्चून, सत्तू, मैदा, जो भी एक्स्ट्रा जितना भी सामान रहता है वो सब है। एंड चलिए अभी हम ये बीच वाला सेक्शन आप लोगों को दिखाते हैं। तो इसमें ना मोस्टली मेरा जितना सारा एक्स्ट्रा बर्तन रहता है वही सब है, आप लोग देख सकते हो। जो कभी कोई गेस्ट आया तब यूज होता है, तो इसीलिए हम ये स्टील का जो बर्तन है, जो डिनर सेट मेरा है, तो वो हम ऊपर वाले कैबिनेट में रखे हैं। अभी आप लोगों को हम दिखाएं जो स्टील का ज़्यादातर बर्तन जो भी है एंड पीतल वाला, तो वो सब हम यहाँ रखे हैं, तो आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे दो रैक है बीच वाले में एंड ऊपर वाले में कुछ बर्तन रखे हैं, नीचे वाले में जितने भी थाली, बाउल जो भी एक्स्ट्रा है, कुकर, जग, ये सब जितना भी है वो सब हम रखे हुए हैं। तो कुछ इस तरह से हम रखे हैं ऑर्गेनाइज करके। एंड अभी खाली है, बहुत सारा स्पेस है अभी, तो हमको बहुत सारा सामान लेना है, तो धीरे धीरे हम लेंगे, तब जाकर फिर से ऑर्गेनाइज करके रखेंगे। अभी जो है जैसा वो आप लोगों को दिखाते हैं। तो फाइनली ये हो गया। अभी हम आप लोगों को इस साइड का दिखाते हैं। अभी सिंक के नीचे ये वाला हम बता दिए, इसमें बर्तन रहता है एंड इसमें सिलेंडर। तो चलिए हम आप लोगों को दिखा देते हैं। एंड इसमें ये सिलेंडर जो एंड एक्स्ट्रा जो भी रहता है, एंड इसमें चावल रखे हुए डब्बे में, एंड जो एक्स्ट्रा रहता है वो सब चीज़ें हैं, मतलब स्टोर के जो चीज़ें रहती है वही सब है। एंड उसके साइड वाले में यहाँ पे एक हम सब्जी स्टैंड रखे हुए हैं, आलू, प्याज एंड लहसुन है इसमें। एंड यहाँ पे जो सब्जी कट करते हैं ना, तो उसका जो भी रहता है वो हम इस बास्केट में रखते हैं। एंड यहाँ पे एक चावल का डब्बा है एंड एक्स्ट्रा सिलेंडर है, तो ये सिलेंडर खाली है, भरा हुआ नहीं है, इसीलिए हम अंदर में रख दिए हैं। एंड यहाँ पे ये चावल का एक डब्बा रखे हुए हैं, जो डेली चावल बनाने टाइम हमको चाहिए होता है, जो हमको चाहिए होता है वो सब हम सब अपने पास वाले कैबिनेट में रखते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड ये बीच में 3 ड्रॉअर है, तो आप लोगों को हम दिखाते हैं एक एक करके। तो चलिए सबसे पहले हम नीचे वाला ही दिखा देते हैं। तो इसमें सबसे नीचे वाला में जो है मोस्टली ये बिस्किट, भुजिया, एक्स्ट्रा जो भी रहता है, ये नूडल्स के पैकेट, मखाना एंड लेज, तो यही सब हम रखते हैं इसमें, देख सकते हो आप लोग। तो ये नीचे वाले में यही सब रहता है। एंड सेकंड वाले में हम बर्तन रखते हैं जो रेगुलर यूज़ के होते हैं, डेली यूज़ के। एंड यहाँ पे रोटी वाले डब्बे एंड ये रोटी का बर्तन रखते हैं वो वाला डब्बा है। एंड कुछ बर्तन है आप लोग देख सकते हो जो हमको रेगुलर यूज़ में चाहिए होता है, तो वही बर्तन सब है इसमें। ये फर्स्ट वाले में सबसे ज़्यादा ज़रूरत की चीज़ें जो डेली काम लगता है, मतलब डेली ज़रूरत पड़ता है इन चीज़ों की। तो यहाँ पे एक वुड का मसाला बॉक्स है, आप लोग देख सकते हो। एंड इसमें तेज़पत्ता, जीरा, कस्तूरी मेथी, नमक एंड ये कुछ मसाले जो ज़रूरत पड़ता है, मीट मसाला, मोमो मसाला, पाव भाजी मसाला एंड यहाँ पे बिरयानी मसाला एंड इसमें पास्ता मसाला, ये हम खोल कर नहीं दिखा रहे, नूडल्स मसाला, ये सब रहता है। एंड एक में कस्तूरी मेथी एंड एक में जीरा।
तो कुछ इस तरह से हम रखते हैं ये वाला, देख सकते हो आप लोग। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरत का ड्रॉअर है, इसमें बहुत ज़्यादा रोज़ ही इसका काम पड़ता है, दिन में पता नहीं कितने बार काम पड़ता है। तो यहाँ पे हम इसी तरह से रखे ऑर्गेनाइज करके। एंड अभी ये लास्ट वाला है तो हम ये लास्ट आप लोगों को दिखाते हैं। एंड इसमें दो सेक्शन है, तो ऊपर के ये ऊपर वाले सेक्शन में हम जितना भी मेरा बर्तन होता है एक्स्ट्रा वो बर्तन सब रखे हुए हैं। एंड ये न्यूज़पेपर थोड़ा मुड़ गया, आप लोग देख सकते हो, तो हम न्यूज़पेपर भी डाले, बाद में हम जब Kitchen फिर से ऑर्गेनाइज करेंगे तो हम आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। इसके नीचे मेरे आटा का डब्बा, मुरमुरा का डब्बा एंड पोहा का डब्बा एंड ये स्टील वाला जो डब्बा है उसमें मेरा चावल रहता है, एक्स्ट्रा स्टॉक रहता है, तो यही रहता है। तो आप लोग देख सकते हो ये पूरा। तो ये कैबिनेट में बस ऊपर बर्तन है, नीचे सारे डब्बे रहते हैं। यही रहा मेरा किचन टूर। एंड मेरा किचन टूर बहुत सिंपल है मेरा Kitchen, आप लोग देख सकते हो। ज़्यादा भर कर रखना हमको पसंद नहीं है, तो एक बार हम आप लोगों को अच्छे से अपना पूरा Kitchen दिखा देते हैं। एंड आप लोग प्लीज़ पूरा ब्लॉग देखिएगा किस तरह से हम अपना Kitchen ऑर्गेनाइज किए हैं। एंड ये वॉलपेपर हम लगवाए हुए हैं। जब ये मेरा कैबिनेट बना था तो ये वॉल खाली खाली लग रहा था, तो अच्छा नहीं दिख रहा था बिल्कुल ही, तो यहाँ से हम वॉलपेपर लगाए हैं, आप लोग देख सकते हो जैसे कि। तो ये वॉलपेपर हमको बहुत ज़्यादा पसंद है एंड ये मेरे हस्बैंड का पसंद का वॉलपेपर है। तो एक बार हम अपना Kitchen का पूरा लुक दिखा देते हैं आप लोगों को।
तो यही रहा मेरा किचन टूर। हम आप लोगों को आज अपना पूरा Kitchen का टूर करवाए हैं। एंड आप लोगों को कैसा लगा मेरा Kitchen प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम इसी तरह से रखते हैं, मेरा Kitchen रोज़ जैसा रहता है ऐसा ही हम आप लोगों को दिखाइए नहीं कि आज हमको Kitchen tour vlog बनाना था तो एक्स्ट्रा कुछ डेकोरेट कर दिए या एक्स्ट्रा कोई सामान रख दिया, ऐसा हम कुछ नहीं किए। क्योंकि Kitchen में तो रोज़ का ही काम होता है, 3 टाइम का काम रहता है, पूरा दिन ही Kitchen का काम रहता है। तो इसीलिए Kitchen में जैसे हम जिस तरह से जो चीज़ें रखते हैं उसी तरह से हम आज आप लोगों के साथ शेयर किए, कुछ हम एक्स्ट्रा करके नहीं शेयर किए हुए हैं। तो चलिए ये ब्लॉग को हम यहीं तक रहने देते हैं। अगर मेरा ये आज का आप लोगों को ये Kitchen tour vlog अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एंड चैनल पर नए हो तो बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।